मसूड़े नीचे उतरने की प्रॉब्लम, जिसको हम इंग्लिश में Gum recession भी बोलते हैं, इसके लिए क्या ऐसे पांच घरेलू उपचार है जो आप अपने घर बैठे कर सकते हो कि जिससे जो मसूड़े नीचे उतरने की प्रॉब्लम है उससे आपको आराम मिले या तो मसूड़े ज्यादा नीचे न उतरे। और किसी किसी को अगर माइल्ड Gum recession है, मतलब कि बहुत ज्यादा मसूड़ा नीचे नहीं उतरा हुआ है, तो वो ऐसे क्या पांच होम रेमेडीज कर सकते हैं जिससे उसको अच्छा हो जाए या तो मसूड़े फिर से ठीक हो जाए। नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Mitul Sojitra and let's get start. Yes friends, तो पहले हम समझते हैं कि मसूड़ा नीचे उतरना किसको बोलते हैं, जिसको हम Gum recession या तो gingival recession बोलते हैं। किसी किसी को एक आध या दो दांत में ऐसे मसूड़ा जो अपने जंक्शन से नीचे उतरता है वैसी प्रॉब्लम रहती है, या तो किसी किसी पेशेंट्स को सारे मसूड़ों की, यानी कि सारे दांतों में जो मसूड़ों का लेवल है वो कमजोर होते हैं, धीरे धीरे नीचे की तरफ उतरता जाता है, तो इसको बोलते हैं जनरलाइज्ड मसूड़ा नीचे उतरना, यानी कि जनरलाइज्ड Gum recession, इसको बोलते हैं लोकलाइज्ड रिसेशन। तो उसके लिए क्या क्या पांच होम रेमेडीज है उसकी बात करते हैं। और इस रेमेडीज के बाद मैं एक ऐसा सबसे कॉमन रीजन, सबसे महत्वपूर्ण कारण बताऊंगा कि जिसको आप अगर अवॉइड करें तो मसूड़े नीचे उतरने की प्रॉब्लम को आप स्टॉप कर सकते हैं। तो बात करते हैं होम रेमेडी नंबर वन की। घरेलू नुस्खा नंबर वन है aloe vera gel. Aloe vera gel जो खास करके मैं प्रेफर करता हूं कि फ्रेश अगर एलोवेरा का पल्प, ये जो एलोवेरा रहता है उसमें से फ्रेश अगर पल्प निकाल के आप यूज कर सकते हैं तो वो बहुत ज्यादा बेहतर रहता है। करना क्या है, एलोवेरा जेल से अपने मसूड़ों के ऊपर ऐसे गोल गोल घुमा के ऐसे मसाज करना है। मसाज की डायरेक्शन जो है, अगर आप नीचे के मसूड़ों में करते हो तो नीचे से धीरे धीरे मसूड़ों से दांत की तरफ यानी कि ऊपर की तरफ, और अगर ऊपर करते हो तो ऐसे गोल गोल घुमा के ऊपर से नीचे की तरफ, ऐसे दिन में दो से तीन बार आप मसाज कर सकते हो। उससे होता क्या है कि जो मसूड़ों की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे करके इन्फ्लेमेशन वगैरह कम होता है, और मसूड़ा जो फूला हुआ मसूड़ा है कि जिसकी वजह से उसका नीचे उतरने का लेवल स्टार्ट हो जाता है, उसमें धीरे धीरे छुटकारा मिलता है और मसूड़े ज्यादा नीचे उतरना स्टॉप हो जाते हैं। और अगर किसी को माइल्ड Gum recession की प्रॉब्लम है तो घर पे ही आप ठीक कर सकते हो। अब coming to the home remedy number two, which is salt water gargle. इसमें करना क्या है, खाली गुनगुने गर्म पानी में आप एक से दो चम्मच नमक डालना है और उससे दिन में एक से दो बार कुल्ला करना है। कुल्ला करने के टाइम पे आप थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स यानी तीस से चालीस सेकेंड तक मुंह में पानी को स्विश करना है, ऐसे घुमाना है। ये करने से आपको बहुत सारी ओरल हेल्थ की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल सकता है और खास करके जो मसूड़ों में सूजन रहती है वो भी कम हो जाती है और उससे मसूड़े जो नीचे उतरने की प्रॉब्लम है उसमें से भी छुटकारा मिलता है। अब coming to the home remedy number three, which is oil pulling. ये बहुत ही ट्रेडिशनल एक आयुर्वेदिक टेक्निक है कि जिसमें हम वर्जिन कोकोनट ऑयल यानी कि जो नारियल का तेल रहता है या तो फिर सरसों का तेल रहता है या तो आप ऑलिव ऑयल भी यूज कर सकते हो या कोई भी ऑयल आप यूज करो, एक से दो चम्मच सुबह उठते ही आप मुंह में उसको oil pulling यानी कि पांच से दस मिनट मिनिमम मुंह में ही उसको घुमाना है। जैसे कि बहुत तेज़ी से अगर आप 5 से 10 मिनट घुमाते हो तो उसके ओवरऑल हेल्थ बेनिफिट्स तो ही, मुंह में से टॉक्सिन्स निकालने भी वो हेल्पफुल है। और खास करके जो अपने सुबह उठते ही अपने मुंह में जो बैक्टीरिया का लेवल है वो अपने ऑयल के साथ चिपक के बैक्टीरियल कंटामिनेशन कम करने में भी हेल्पफुल हो सकता है। तो मसूड़े नीचे उतरने में प्रॉब्लम में oil pulling भी काफ़ी कारगर है और काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। अब coming to the number 4 home remedy which is turmeric powder. अब टर्मरिक क्योंकि ये ज़्यादा बारीक पाउडर के फॉर्म में होता है तो इसको करना क्या है, इसको थोड़ा सा सरसों के तेल के साथ मिला के या तो हनी के साथ मिला के आप पेस्ट जैसे कंसिस्टेंसी वाला फॉर्म बना सकते हो और उसको मसूड़ा के ऊपर ऐसे ऐसे मसाज कर सकते हो। जैसे मैंने एलोवेरा जेल में भी बताया, वैसे ही आप मसाज करके जो masudo ki problem है उसमें आपको आराम मिल सकता है। खास करके ये ध्यान रखना है कि मसाज करने के टाइम पे हल्के हाथों से खाली उंगली से ऐसे गोल घुमाना है, ना कि बहुत तेजी से रगड़ना है। तो खास आप जैसे धीरे धीरे हल्के हाथों से उंगली से मसाज करोगे तो ये भी एक काफ़ी बेटर ऑप्शन है। अब coming to number 5 which is nutrition. Nutrition यानी कि ओवरऑल जब हम खाना पीना खाते हैं वो बैलेंस डाइट होना चाहिए और उसमें खास करके ओमेगा 3 फैटी एसिड्स वाला आप खाना खाते हो तो अपने ओरल हेल्थ के लिए और मसूड़ों के लिए ज़्यादा अच्छा होता है। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स नॉर्मली हमको फ्लैक्स सीड यानी कि अलसी के बीज जिसको बोलते हैं, तो रोस्टेड अलसी के बीज आप अगर खाने की हैबिट डालो अपने डे टू डे लाइफ में तो उससे भी काफ़ी ओमेगा 3 फैटी एसिड्स मिलता है और अच्छा न्यूट्रिशन वाला फूड खा के आप अपने मसूड़ों को, अपनी ओरल हेल्थ को और अपनी ओवरऑल हेल्थ को आप बेटर बना सकते हो। मसूड़े नीचे उतरने की प्रॉब्लम जिसको हम Gum recession बोलते हैं, उसका सबसे कॉमन रीजन, सबसे महत्वपूर्ण कारण होता है फॉल्टी ब्रशिंग टेक्निक। काफी लोगों को ऐसे घिस के रगड़ के फटाफट ब्रश करने की आदत रहती है। कमिंग टू that slide, ऐसे फॉल्टी ब्रशिंग टेक्निक अगर किसी की है तो उसमें क्या होता है कि किसी किसी लोगों को ज़्यादा साफ करने से ज़्यादा दांत अच्छे हो जाते हैं, ऐसा एक गलतफहमी रहता है। तो लोग 10-10 15-15 मिनट तक सुबह सुबह ऐसे ब्रश करते रहते हैं। तो आप अगर बहुत ज़्यादा ब्रश करते हो या तो बहुत हार्ड ब्रश करते हो तो उससे भी मसूड़े नीचे उतरने की प्रॉब्लम रहती है। तो इसमें खास तौर से मैं ये सलाह देना चाहूँगा कि हम लोग जो ब्रश यूज़ करते हैं वो सॉफ्ट क्वालिटी का होना चाहिए। सॉफ्ट से मीडियम ब्रश आप यूज़ कर सकते हैं, तो उससे मसूड़ों पे कोई भी हानिकारक इफेक्ट नहीं होता है और अपनी क्लीनिंग जो है वो अच्छे से इफेक्टिवली हो सकता है। तो सबसे पहले सॉफ्ट या तो मीडियम ब्रश यूज करना चाहिए। बाद में किसी किसी की ब्रश पकड़ने की स्टाइल ऐसे पाम ग्रिप रहता है तो उससे और ज्यादा फोर्स एग्जर्ट होता है दांत और मसूड़ों पे, तो उसको ऐसे फिंगर ग्रिप यानी कि फिंगर से हल्के हाथों से ऐसे पकड़ना चाहिए ताकि आप बहुत ज्यादा फोर्स ना दो अपने ब्रश करने के टाइम पे। और ब्रशिंग का time normally 2 to 5 minutes का रहता है। अगर आप प्रॉपर टेक्निक फॉलो करते हो तो 2 से 5 मिनट के अंदर आप अपने दांतों को इफेक्टिवली क्लीन कर सकते हो। और ऐसा ब्रशिंग हमको सुबह और शाम को सोने से पहले करना चाहिए। अब राइट ब्रशिंग टेक्निक क्या है उसका मैं लिंक अपने आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो आप वीडियो रेफर करके अपनी एक अच्छी ब्रशिंग टेक्निक कैसे करते हैं उसको फॉलो कर सकते हैं। और खास करके ये याद रखिए, जब ब्रश करने के टाइम पे ब्रश को ऐसे हल्के से 45 डिग्री मसूड़ों की तरफ एंगल बनाना है कि जैसे ब्रश है वो अपने ब्रिसल्स मसूड़ों के अंदर जाए और अपने कोई भी प्लाक या तो कोई भी फूड लॉजमेंट खुराक फंसा है उसको हल्के से रिमूव करके बाहर आ जाए। तो हल्के हाथों से सॉफ्ट या तो मीडियम ब्रश से हम ब्रश करें तो उससे अगर हमारी मसूड़ों नीचे उतरने की प्रॉब्लम है तो और ज़्यादा नीचे उतरते हम प्रिवेंट कर सकते हैं, उसको प्रॉब्लम को वहीं पे हम स्टॉप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो खास करके लाइक और शेयर जरूर करें। और अगर भी मसूड़ों के रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। चलो फ्रेंड्स, मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइलिंग।